नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वन इंडिया, मैं हूं प्रशांत शर्मा। बॉलीवुड में एक ट्रेंड चल पड़ा है और वो ट्रेंड है बायोपिक्स का। आज हर प्रोड्यूसर किसी ना किसी की ज़िंदगी पर फिल्म बनाना चाहता है और जब बात क्रिकेटर्स की ज़िंदगी पर आती है तो फिर प्रोड्यूसर्स की लाइन लग जाती है। अभी हाल ही में BCCI अध्यक्ष और भारत के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली की ज़िंदगी पर आधारित फिल्म बनने जा रही है, जिसकी घोषणा सितंबर महीने में कर दी गई थी। मगर अब ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि भारत के दिग्गज बल्लेबाज युवराज सिंह की ज़िंदगी पर भी फिल्म बनने जा रही थी, जिसे बॉलीवुड के मशहूर प्रोड्यूसर karan johar बनाने वाले थे। मगर युवराज सिंह ने एक ऐसी मांग karan johar के सामने रख दी जिससे अब करण ने फिल्म को ना बनाने का मन बना लिया है। आपको बता दें कि युवराज सिंह पर बनने वाली फिल्म के लिए karan johar उनकी ज़िंदगी का अधिकार खरीदने वाले थे, मगर युवराज सिंह ने अपने किरदार को बड़े पर्दे पर देखने के लिए स्टार एक्टर की मांग रख दी। आपको बता दें कि जौहर फिल्म में गली बॉय से मशहूर हुए एक्टर सिद्धार्थ चतुर्वेदी को लेने वाले थे और इसके लिए जल्द ही वो तैयारियां भी शुरू करने वाले थे, मगर युवराज सिंह ने मांग रखी कि उनकी biopic में ऋतिक रोशन या फिर रणबीर कपूर को लिया जाए। असल में जौहर का ये मानना था कि सिद्धार्थ चतुर्वेदी दिखने में बिल्कुल युवराज सिंह जैसे ही हैं और उनकी उम्र भी कम होने की वजह से वो इस रोल में अच्छे साबित हो सकते थे। मगर युवराज सिंह की इस मांग ने karan johar को मजबूर कर दिया इस फिल्म पर आगे काम ना करने के लिए। देखा जाए तो युवराज सिंह की ज़िंदगी पर बनी फिल्म देखना बेहद दिलचस्प होगा, क्योंकि उनकी ज़िंदगी काफ़ी संघर्ष भरी है और दो हज़ार ग्यारह विश्व कप का कोई अगर असली हीरो माना जाता है तो वो युवराज सिंह ही है। फिलहाल ये देखना होगा कि अब karan johar के बाद युवराज सिंह की biopic की तरफ कौन सा प्रोड्यूसर दिलचस्पी दिखाता है। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।